हाय गाइस, ट्रेडिशनली तो हम पैनकेक बनाते थे मैदा से, लेकिन आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं मल्टीग्रेन मिलेट फ्लावर पैनकेक। तो ये है slurrp Farm का instant pancake mix और 150 ग्राम का ये पैक आपको पड़ेगा वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का, 12 महीने की इसकी लाइफ है। इस pancake mix का मेन इंग्रेडिएंट है ओट्स, ज्वार, फॉक्सटेल मिलेट, जैगरी और बनाना। पैकेजिंग काफ़ी डिसेंट है, एनिमेटेड एनिमल कैरेक्टर दिया है बच्चों के सेक्शन को अट्रैक्ट करने के लिए। अब आ जाते हैं रेसिपी पे। तो पूरे pancake mix को ना एक बोल में खाली कर लो और इसमें जाएगा 2 चम्मच बटर, मैंने डाला है देसी घी, और एक एग बिल्कुल ऑप्शनल है, एक्स्ट्रा प्रोटीन के लिए डालना चाहो तो डाल सकते हो, वरना स्किप कर देना। और पैक पे लिखा हुआ है 250 एम एल मिल्क, मिल्क लेकिन हमको इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और फिर इसका एकदम स्मूथ बैटर बनाना है। चम्मच से मिक्स कर रही थी मैं, पर ढंग से नहीं हुआ, फिर फाइनली इससे विस्क करना पड़ा। अच्छा, मुझे ना इनका मिल्क रेशो गड़बड़ लगा, अगर मैं पूरा 240 एम एल इसमें दूध डाल देती ना तो बैटर बहुत रनी हो जाता, तो मैंने तो इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, मैंने डाला यहाँ पे 150 एम एल मिल्क ओनली। अब देखो बैटर बिल्कुल रेडी है, आपको यहाँ पे इसमें चोको चिप्स दिख रहा है और बहुत सारे ओट्स के फ्लेक्स भी दिख रहे हैं। चलो तो move on to the recipe. एक नॉन स्टिक पैन को गर्म कर लो और सेंटर में इसमें एक चमचा भर के आप डाल दो। आपको कुछ फैलाना नहीं है, स्प्रेड नहीं करना, अपने आप बैटर शेप ले लेता है एक छोटे से पैनकेक की। अच्छा, मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन यूज़ किया है तो मैंने इसको ग्रीस नहीं किया है, ज़रूरत भी नहीं है। अगर आप नॉर्मल तवा यूज़ करते हो, नॉर्मल पैन यूज़ करते हो तो वहाँ पे आप ग्रीस कर लेना। अब आप यहाँ पे छोटे छोटे बबल्स नोटिस करोगे ना, इसका मतलब आप फ्लिप करने का टाइम आ गया। अब इसको पलट के दूसरी साइड से सेक लो। अब ट्राई करते हैं एक और पैनकेक, एक और पैनकेक। देखो क्या परफेक्ट शेप आ रही है और कोई भी पैनकेक चिपक नहीं रहा पैन से, अपने आप इजीली फ्लिप हो रहा है। एक पैनकेक को बनने में यहाँ पे 2 मिनट लग रहे हैं और इस साइज़ के मेरे 8 पैनकेक बन गए पूरे। और अब आप ये देख लो पैनकेक कैसे बने हैं। मतलब शुरू शुरू में तो मैं डाउटफुल थी कि millet pancake mix है तो उतने सॉफ्ट और उतने टेस्टी नहीं बनेंगे, बट इनका टेस्ट और टेक्सचर मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन से बेटर निकला। बनाना का फ्लेवर भी आ रहा है, चोको चिप का टेस्ट आ रहा है बीच बीच में, वो भी बहुत अच्छा है। मुझे ये pancake mix बहुत अच्छा लगा। बस मिल्क प्रपोर्शन का आप ध्यान रखना, अगर पैक के अकॉर्डिंग जाओगे 250 एम एल डालोगे तो बहुत रनी हो जाएगा, उसको छोड़ के बाकी सब बढ़िया है। Give it a try and subscribe for more.